बिहार Government ने एक ऐसा फैसला लिया है जो से Aspiring Teachers को मदद मिलेगी दरसल अब तक ज्यादत पर उमीदवार State Teet और Central Teet यानी State Teacher Eligibility Test और Central Teacher Eligibility Test दोनों की तयारी करते थे लेकिन अब बिहार सरकार ने फैसला किया है कि State Teet की परिक्षा नहीं होगी सिर्फ केंद्र इस्तर पर TET की परीक्षा करवाई जाएगी तो स्टूडेंट्स को दो-दो एक्जाम्स की तयारी नहीं करनी पड़ेगी मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो प्राथमिक शिक्षा निदेशक रवी प्रकाश ने शिक्षविभाग किस निदे की जानकारी बिहार विद्याले परीक्षा समिती को दे दी है अब बोड पर अंतिम निदे लेकर पटना हाई कोड को इसकी जानकारी देगा बिहार में शिक्षक पात्रता परीक्षा बिहार विद्याले परीक्षा समिती दवारा ली जाती है In future हो सकता है कि ये परीक्षा दुबारा कराई जाए क्यूंकि Education Department में विशेश TET आयोजित करने की संभावना फिलहाल रखी हुई है बिहार में सबसे पहले पहली बार State Teacher Eligibility Test परीक्षा साल 2011 में हुई थी साल 2011 में TET में क्वालिफाई हुए अभ्यर्थियों की मानिता 7 सालों के लिए थी यानि वो 2018 तक नियूपती प्रक्रिया के लिए योग्यत है बिहार TET परीक्षा के लिए बिहार बोर की आधिकारिक वेबसाइट बिहार बोर ऑनलाइन.bihar.gov.in पर अप्लिकेशन फॉर्म जारी किये गए थे वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर किजेगा तमाम चोटी बड़ी अपडेल्स के लिए आप चानल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं